हमास और इस्राइल वार और कतर की घटना से सह में निवेशक भारत को 20,300 करोड का नुकसान हुआ है इस्राइल हमास की बीच वार चारी है कतर में भारतियों को मौत की सजा सुनाई गई है अमेरिकी एकोनोमी में उतार चड़ा जारी है इन सब घटनाओ का असर भारत पर भी दिखरा है इन घटनाओ के चलते निवेशकों में डर का महल है खास कर विदेशी निवेशकों में दरसल घटनाओ की वजह से विदेशी निवेशकों ने भारतिय शेह बाजार से 20,300 करोड निकाल लिए है इन घटनाओ की चलते अक्चूबर में भारतिय बाजार में बिकवाली हावी है क्रेविंग अलफा के स्मॉल केक्स प्रबंदक मयंक महरा के मताबिक आगे चलकर SPI के निवेशक का प्रभाव फेडरल रिजर्व की बैठक के नीतियों तथा वैश्विक आर् हो चुका है 20,300 करोड का नुकसान भारत को हुआ है